हेलो गाइस, आपका हमारे channel back from the dead में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में बताऊंगा, अगर आपको भी ये प्रॉब्लम आ रही है कि लिखा रहा है the PAN enter does not exist, जब भी आप अपने पैन कार्ड को, पैन कार्ड नंबर को कहीं वेबसाइट पर फीड कर रहे हो तो वहाँ पे लिखा रहा है कि आपका जो पैन नंबर है वो एग्जिस्ट ही नहीं करता है। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताऊंगा आज की वीडियो में। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करें, हमारे channel back from the dead को सब्सक्राइब करें ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। तो बहुत सारे यूज़र्स को ये प्रॉब्लम आ रही थी कि लिखा रहा है उनका पैन नंबर है वो एग्जिस्ट ही नहीं करता। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताता हूँ। तो इसका सबसे पहले रीज़न क्या है, तो दरअसल कभी कभी क्या होता है, टेक्निकल ग्लिच आ जाता है आपके जो पैन कार्ड की जो ई फिलिंग ई पोर्टल है उनका, तो वहाँ पे वो अपना डाटाबेस मेंटेन करते हैं, जिसके कारण वो कभी कभी उनकी जो वेबसाइट है अंडर मेंटेनेंस जाती है, तो वहाँ पे कभी कभी कुछ ग्लिच आ जाते हैं। तो आपको एक दो घंटे बाद ट्राई करना है। अगर फिर भी ये सेम प्रॉब्लम आ रही है तो आपको एक बार चेक कर लेना है कि आपकी जो पैन कार्ड नंबर है वो कोई कहीं तो डीएक्टिवेट तो नहीं कर दिया गया है। और कभी-कभी क्या होता है, जो हमने बहुत दिनों से अपने पैन कार्ड को जो चलाए नहीं होते हैं उसको एक्टिवेट देखना पड़ता है कि कभी-कभी वो डीएक्टिवेट भी कर देते हैं। तो एक बार आपको चेक करना है कि वो डीएक्टिवेट तो नहीं कर दिए। अगर डीएक्टिवेट किए तो एक बार उसको एक्टिवेट करवाना पड़ेगा। तो एक अगर एक्टिवेट करवा ली गया तो आपको एक और चीज़ भी चेक कर लेनी है। तो आपको क्या चेक करना है वो मैं बताता हूँ। तो आपको एक दूसरी चीज़ ये, ये चेक करनी है कि जो आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपके पैन कार्ड से लिंक होना ज़रूरी है। जो आपका एक कोई भी नंबर है एक कोई, वो आपके पैन कार्ड से लिंक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो एक नंबर को लिंक कर लीजिएगा। तो ये सब स्टेप फॉलो कीजिएगा, इतनी सीरियस प्रॉब्लम नहीं है। मुझे भी आई थी ये प्रॉब्लम, ये सॉल्व हो गई थी। तो आई होप वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।